गुड मॉर्निंग इस्टूरेंट्स मैं जैपों से डॉक्टर त्विप्ति विचवरगे ऐसे जैन सुगत पीजी ओटना वसक्वाले से आपका यूट्यूब चैनल पर वालकम करते हैं और आज हम अपने जो इंडस्ट्रियल लौ पढ़ रहे हैं उसमें दूसरा एक्ट पढ़ने जा रहे हैं अभी मैंने मेरे लास्ट क्लासेज में आपको फैक्टरी एक्ट समझा दिया है कि फैक्टरी एक्ट क्या कहता है अब हम बात कर रहे हैं कि जो मिनिमम वेज़ेज है वो वेज़ेज एक्ट क्या कहता है ठीक है तो पेमेंट आफ वेज़ेज एक्ट 1936 के क्या प्रोविजन्स हैं लेबर लेजिसलेशन में तो आपको मैं बता दूँ जैसे कि फैक्टरी एक्ट भी बहुत इंपॉर्टन है बिल्कुल ऐसे ही जो वेज़ेज पेमेंट आफ वेज़ेज एक्ट है वो भी अपनी जगे बहुत इंपॉर्टन है ये चीज़े आपको लेबर लॉव में बहुत सपोर्ट करेंगी कि अगर आपका इनको अंडरस्टैनिंग प्रॉपर हो जाए तो शुरू करते हैं आपन ये एक्ट देखो ये एक सेंट्रल लेजिसलेशन एक्ट है जिसको सेंट्रल गवर्मेंट फ्रेम करती है और ये सेल् इसमें जुडिशरी भी ये खुद ही किये जाते है अब इसमें बात करेंगे ये एक्ट कब लाग हुआ ये 23 अप्रेल 1936 को ये एनफोस किया गया था और इसको रेगुलेट करने के लिए जो लोग इंडस्ट्री में या फैक्ट्री में जहां भी एंप्लॉइट है उनके व पर मिल जाए इसलिए इस एक्ट की जरूरत महसूस हुई थी ठीक है ताकि जो लोग काम कर रहे हैं उन्हें उनके काम का तुरंट उन्हें वेजेस मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है तो ये कहते हैं कि इस एक्ट में पर्टिकुलर ये देखा गया था कि एक रेगुलर अथराइज डिडक्शन तो नहीं कर लिया गया उस महनताने में से ये बहुत इंपॉर्टेंट बाती क्योंकि अगर मान लीजे हम मानते हैं कि किसी एक वर्कर को 600 रुबे मिलता है एक दिन का या यूं मान लेते हैं कि किसी एक वर्कर को 3,000 या 4,500 महीने का मिलता है तो उस 4 4,500 में कोई डिडक्शन तो नहीं कर लिया गया है अनॉथराइज बहु कोई नुकसान हुआ है कोई पैनल्टी लगी है कोई पैनिश्मेंट है वहां तक तो ठीक है पर वो भी पैनिश्मेंट पैनल्टी क्या अकॉर्डिंग टू प्रविजन है और क्या उसको अनॉथराइ इस एक ग्षेक्शन इंटब्स से की झाती है इस एकट के ठून रहा है कि यह एक तो पूरे इंडिया में लागू होता है इसका शैक्शन बागेमट इसी बात को clear करता है और it was extended to Jammu and Kashmir by the Central Level Law जिसको Central Level Law 1917 था उसके तहत ये Jammu-Kashmir में भी लागू होता था, right? वो जो amendment हुआ था Jammu-Kashmir Act में उसकी base fire Jammu-Kashmir में भी ये जो Payment of Wages Act है वो वहां भी लागू हुआ था, right? अब बात करते हैं, ये किन-किन पर लागू होता है, जो Payment of Wages Act है, ये किन-किन पर लागू होता है ये बता दें आपको, ये especially чार तरह की लोगों पर लागू होता है इसको मैंने आपको इसे तीन तरह के लोगों पर कह दिया है तीन तरह के लोगों पर ये लागू होता है इसमें ये कहा गया है कि जो इसका section 1 है उसका sub section 4 ये कहता है कि कौन से लोगों पर ये apply होगा एक तो वो लोग जो factory में employed है all the person employed in factory number 2 ये कहता है उन persons पर भी ये लागू होगा जो कि किसी railway में railway administrator के द्वारा उन्हें appoint किया गया है चाहे directly और चाहे sub contractor से यानि चाहे तो उसे कोई contractor के जरीए appoint किया गया हो या employment किया गया हो या फिर railway administration ने उसे railway के किसी भी department में as a worker new किया हो तो उस worker पे भी payment of wages act लाभू होगा और number 3 ये कहते है हर वो industry person employed in industrial and other established specified in sub clauses A to G of clause second of section 2 यहां ये बास समझ लेना जरूरी है कि जो इसका section 2 है उसका subsection second जो है उसका clause second जो है उसमें a से लेकर के g तक की कुछ industries mention है उन industries में अगर वो लोग काम कर रहे हैं कोई भी लोग काम कर रहे हैं तो उन लोगों पर भी ये act apply होता है ठीक है और उसके अलब अगर कोई बात कहते हैं अगर किसी जहद में उसकी सीमा में आ जाता है अब बात करते हैं कि इसके क्या objectives है इस act के क्या objectives है तो एक बहुत important objective तो ये है कि जितने भी लोग employed हैं उनकी उस विशेश वर्ग के employed persons के wages के payment को regulate करना ये इसका पहला objective है कि एक विशेश वर्ग के जो नियुक्त वर्कस हैं उनके wages की बरोबर उनको मिल रहा है नहीं मिल रहा है इस शीश की ensurety करना उसके अलावा ये कहता है उन बातों को भी clear करना कि कौन सी date को wages मिलनी चाहिए साथ में किस तरह के deduction या fines उस पर लग सकते हैं अगर authorized deduction या fine लगे हैं तक तक तो ठीक है अगर unauthorized fine या deduction के जाते हैं तो act ये कहता है ये illegal है इसके रहावा कहते हैं तीसरा objective to ensure payment of wages to person who covered the act certain provisions have been made in this act इस act में कुछ provisions ऐसे बनाए गए हैं कि उनके wages के payment को ensure किया जाए जो लोग इस act के अंडर में आते हैं अब बात करते है जो ये act है इसके तीन पार्ट है जो payment of wages act है इसके तीन पार्ट है नमबर वन पार्ट जो है वो ये देखता है कि इसका regulation of payment of wages proper होता रहे यानि जो मजदूरी दी जा रही है उसका payment हो ना उसका framing हो ना वो सब proper हो पार्ट नमबर सेकेंड ये कहता है वो heads के बारे में कहता है अंडर विद direction are to be made of wages कि जो मजदूरी है उसके लिए किन किन तरह की कटोतिया कौन कौन से शीशकों के तहट की गई है और जो पार्ट थर्ड है जो पार्ट थर्ड है वो ये कहता है उस mechanism या उस machinery की बात करता है for enforcing specific claims जो की विशेश दावों को enforce कराने का काम करती है तो अब तो ये तो हो गई इसके सारी overview वाली बाते अब जड़ा बात करते हैं इसकी definition की ये इसकी definition जो है section 2 में cover की गई है ठीक है अब section 2 में क्या कहा गया है सबसे पहली definition दी गई है section 2 के 1 जो sub clause 1 है उसमें दी गई है factory कि factory क्या होती है आपको मैं बता दू जो section 2 है उसका sub clause 1 है उसमें सबसे पहले जो definition है वो है employed person employed person कौन होगा जिसको काम दिया गया है तो employed person includes the legal representative of diseased employed person अगर कोई भी व्यक्ति जो काम कर रहा था वो उसकी death हो जाती है उसके death होने पार उसका जो legal representative होगा है यानि वैधानिक प्रतिनिदे जो होगा उसको भी employed person की तरह से ही माना जाएगा और employer कौन होगा वो कहता है section 2 sub clause 1 का part A आप यह कहते हैं हर वो वेक्ति employer माना जाएगा जो की एक employer उसमें काम लगा हुआ था और उसकी मृत्यू के बाद उसका जो legal representative था employer कौन जो काम देने वाला होता है employee कौन जो काम लेने वाला होता है तो employer कौन होगा हर वो वेक्ति employer है जिसकी मृत्यू होने पर उसका legal representative उसकी जगे काम पर आ जाता है यानि A एक मालिक है उसकी death हो गई उसकी death होने पर B जो उसका बेटा था उसने उस काम को संभाल लिया तो B भी एक employer माना जाएगा ठीक है अब तीसरी बात करते है इसमें जो section 2 है sub clause 1 है उसका B part क्या कहता है वो कहता है factory को define करता है factory क्या होती है तो यह कहा गया है हर वो premises को factory कहा गया है जहां पर 10 या 10 से ज़्यादा worker काम कर रहे होते हैं और वो किसी एक मतलब पूरे एक साल बर में 12 महीने तक लगातार उसमें उन्होंने किसी दिन भी काम किया हुआ होता है and in any part of which a manufacturing process is being carried on with the add of power and is ordinary so carried on जहां पर शक्ती का या electricity का उपयोग किया गया था और वहां पर manufacturing process चल रहा था ऐसे जगे को हमने कहा है वो factory होता है इसके अलावा एक ऐसी जगे भी factory कही गई है जहां पर 20 या 20 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं लेकिन वहां पर power का use नहीं होता और 12 months में से किसी भी एक दिन वहां पर ऐसा काम हुआ है ठीक है लेकिन mines को इसमें include नहीं किया गया है क्यों क्योंकि mines के लिए अलग से act बनाया गया है mines act 1952 तो यह जो होती है यह एक mobile unit होती है और इसको हम अलग से union ministry होती है वो इसे अलग से deal करता है इसलिए इसे इसमें शामिल नहीं किया गया है अब आगे की बात करते हैं जो चौती जो definition दी गई है वो यह कहते हैं कि industrial and other established कोई भी ऐसी जगह है जो कि industry के रूप में काम आ रही हो उनको भी factory माना गया है उनको भी उस वहां पे भी काम करने वाले वेक्तियों को worker माना गया है बेज लेने के अधिकारी है जो कि section 2 के sub clause 1 में A से Z तक के शामिल होते हैं अब वो क्या है A में ही कहता है tramway services या motor transport services जितनी है उसमें अगर कोई व्यक्ति engaged है as a काम कर रहा है तो उसको वेज मिलने का वो अधिकारी है वेज पाने का इसके अलावा कहता है अगर कोई air transport में है तो वो भी मतलब transportation में जो है उसको भी हमने कहा है वो मजदूरी अधिनियम के अंतरगत वो मजदूर माना गया है B में कहते है dock या jetty या जो नौका ना वगएरा होती है वहाँ पे जो लोग बंदर गाहों पर जो लोग काम करते हैं वो लोग भी वरकर wages मान लेने का अधिकारी है इसके अलबा C कहता है जो भी inland vessel mechanically propelled होता है यानि जो ट्रॉली वगएरा को चलाने वाले होते हैं उनको भी worker माना गया है D में कहा गया है mine, quarry और oil field जो टेल से सम्मदित जगों पर काम करने वाले लोग है mines में काम करने वाले लोग है उनके लिए भी कहा गया है और E के लिए कहते हैं plantation जो लोग forestry department में हैं उनको भी मजदूर कहा गया है F में कहते हैं उन workshops में काम करने वाले लोग जहां पर की manufacturing या adaptation होता है और transportation और sailing का का होता है G कहता है हर वो worker जो की construction development से है और building का या road का maintenance वगेरा देखता है या नहरे बनाने वगेरे का सिंचाई वगेरा का जो काम करता है उन सब को भी हमने worker कहा है तो यहाँ पर यह सारी चीजे जो है इसमें जो appointed लोग है engaged लोग है उनको worker कहा है और यह सब वरकर wage पाने के अधिकारी है इसलिए payment of wages act इनके उपर लागू होता है इस तरीके से तो यह तो हो गई बात की कौन-कौन से इसमें worker शामिल हो गए अब बात करते हैं जो section 2 है इसका sub clause 4 है वो कहता है wages क्या होगा किसको मजदूरी कहोगे तो कहते है हर वो remuneration यानि जो आपको महंताना मिलता है वो जो की salary allowances और इसके अलावा उसमें जो भी चीज जा सकता है यह कहते है जिस भी तरीके से दिया जाएगा उस पे दोनों ही party सहमत होनी चाहिए और जो काम किया गया है उसके एवस में दिया जाना जरूरी होता है और यह कहता है कोई भी ऐसा remuneration payable under any reward or settlement between the parties और order of the court यह कहता है कि इसमें यह सब चीजे भी शामिल है कि जो उ overtime करने के या holiday या leave period पे काम करने के जो उसकी एवस में जो भी उसे चीज दी जाएगी वो भी wages में ही count होगी और कोई additional remuneration जो कि उसने अगर कोई bonus के रूप में या कोई दूसरे नाम के उसमें कोई काम किया है तो वो भी wages में ही count होगा इसके अलावा कहते है हर वो चीज हर जिसको उसका termination, employee का termination का जो उसका कारण मन सकता है उसकी एवस में जो भी चीज दी जाती है वो भी सब इसमें wages काउंट के रूपे count होगा और वो हर वो चीज जो की किसी भी scheme के तहत उसको time use करने के एवज में काम करने की एवज में उसे दी जाती है वो सब भी इसमें तो यह इस तरीके से बहुत सारी चीजें से बारे में clear करती हैं। आज मैंने आपको section 1 और section 2 clear किया है। आगे की class में मैं आपको इसके next section समझावगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह class समझ में आई होगी। पसंद आई होगी। Thank you for keep watching my videos regularly!